तो हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। तो गाइस आज की वीडियो में मैं आप लोग को एक ट्रिक बताने वाला हूं जिससे आप लोग अपने फ़ोन पे के गिफ्ट कार्ड बैलेंस को बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो। देखो दोस्तों, अगर आप लोग फ़ोनपे पे आजकल किसी को रेफर करते हो या फिर आप लोग को फ़ोनपे पे कोई भी कैशबैक मिलता है तो वो आप लोग के डायरेक्टली जो है गिफ्ट कार्ड बैलेंस में मिलता है। तो आप लोग अगर इसको निकालना चाहते हो तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देख लो। आप लोग को मैं एक बहुत ही सिंपल ट्रिक बताने वाला हूँ जिसको यूज करके आप लोग अपने फ़ोनपे के गिफ्ट कार्ड बैलेंस को बहुत ही ईजिली बैंक के अंदर ट्रांसफर कर सकते हो। लेकिन ट्रिक जानने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड हमारा एक टेलीग्राम चैनल भी है जिसकी लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो उसको भी आप लोग ज्वाइन कर लो। क्योंकि दोस्तों कोई भी ऑफर बग या फिर टिप्स एंड ट्रिक्स आते हैं तो इनके अपडेट हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर सबसे पहले बता दिए जाते हैं। तो अगर आप लोग को किसी भी ऑफर को मिस नहीं करना है तो हमारे टेलीग्राम चैनल को मस्ट ज्वाइन कर लेना। तो चलिए गाइस अभी जल्दी से आज की वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो चलिए गाइस अभी मैं आप लोग को Phonepe gift card to bank transfer वाली ट्रिक बता देता हूँ, लेकिन उससे पहले देखिए मैं आप लोग को दिखा देता हूँ कि मेरे गिफ्ट कार्ड बैलेंस में कितना पैसा पड़ा हुआ है। तो देखिए मैं यहाँ पे आ चुका हूँ एंड आप लोग देख सकते हो मेरे फोन पे के गिफ्ट कार्ड बैलेंस के अंदर जो है सौ रुपये पड़े हुए हैं, जो कि मैंने एक रेफर किया था जिसके लिए मुझे ये गिफ्ट कार्ड बैलेंस मिला हुआ है। तो चलिए अभी मैं आप लोग को ट्रिक बता देता हूँ। तो देखिए सबसे पहले आप लोग को नीचे की तरफ में जो वेल्थ वाला ऑप्शन दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आने के बाद में आप लोग को जो एक गोल्ड वाला ऑप्शन दिख जाएगा, ये वाला, तो आप लोग को सिंपली से इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में आप लोग को दो ऑप्शन दिखेंगे, start ship and buy one time. तो आप लोग को बाय वन टाइम पे क्लिक करना है। तो इसके बाद में आप लोग को जो यहाँ पे अमाउंट एंटर कर देनी है, जितने भी पैसे आप लोग gift card to bank transfer करना चाहते हो वो पैसे आप लोग यहाँ पे एंटर कर दो। लाइक मेरे गिफ्ट कार्ड बैलेंस में सौ रुपए पड़े हुए हैं एंड यहाँ पे सौ रुपए पहले से एंटर हो रखे हैं, तो मैं सिंपली से प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद देखिए गाइस आप लोग को जो अगेन एक बार प्रोसीड टू पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो इसके बाद में आप लोग के सामने जो इस प्रकार से पेमेंट मेथड ओपन होकर के आ जाएंगे एंड यहीं पे गाइस आप लोग को जो ऊपर की तरफ में कैशबैक और Phonepe gift card का बैलेंस दिख जाएगा, तो आप लोग को सिंपली से उसके ऊपर टिक कर देना है। टिक करने के बाद में आप लोग को जो नीचे की तरफ पे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप लोग पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप लोग की जो ट्रांजैक्शन है वो सक्सेसफुल हो जाएगी एंड आप लोग का जो गिफ्ट कार्ड बैलेंस है वो कट होकर के आप लोग का जो गोल्ड परचेज है वो सक्सेसफुल हो जाएगा। तो गाइस गोल्ड बाय करने के बाद में आप लोग को चौबीस घंटे तक वेट करना है, क्योंकि चौबीस घंटे तक जो आप लोग गोल्ड परचेज करते हो उसको सेल नहीं कर सकते। तो चौबीस घंटे होने के बाद में आप लोग को फिर से यहाँ पे आना है, then आप लोग को जो है मैनेज your locker पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आने के बाद में आप लोग को नीचे की तरफ सेल गोल्ड का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आप लोग को इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो अभी आप लोग को यहाँ पे अमाउंट एंटर करनी है, तो आप लोग के गोल्ड वॉलेट में जितना बैलेंस आप लोग को दिख रहा है वही सेम अमाउंट आप लोग को यहाँ पे एंटर कर देनी है। लाइक मेरे गोल्ड वॉलेट में जो अभी ninety three rupees and forty पैसे दिख रहे हैं, तो मैंने यही अमाउंट यहाँ पे एंटर कर दी है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग जो है गोल्ड में इन्वेस्ट करके इस बैलेंस को बैंक में ट्रांसफर कर रहे हैं, तो इसके लिए जो हमको पाँच से छह परसेंट का चार्ज यहाँ पे देना पड़ेगा। तो अमाउंट वगैरह एंटर करने के बाद में आप लोग को सिंपली से जो है नीचे की तरफ सेल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आप लोग का जो गोल्ड है वो इंस्टेंट यहाँ पे सेल हो जाएगा। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो गोल्ड है वो यहाँ पे सेल हो चुका है। तो चलिए अभी मैं आप लोग को paytm में जाकर के अपना बैंक बैलेंस चेक करा देता हूँ एंड दिखाता हूँ कि वहाँ पे जो ये पैसा है वो आया है या नहीं आया है। तो देखिए मैंने paytm को ओपन कर लिया है एंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मेरे बैंक के अंदर जो है ninety three rupees and forty पैसे आ चुके हैं। तो यहाँ पे गाइस जो है सब कुछ इंस्टेंट हो जाता है, यहाँ पे बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। बस यहाँ पे आप लोग जब गोल्ड बाय करते हो तो उसको सेल करने के लिए आप लोग को केवल ट्वेंटी फोर आवर्स का वेट करना पड़ता है। उसके बाद में जैसे आप लोग उसको सेल करते हो तो वो जो इंस्टेंट आप लोग के बैंक के अंदर ट्रांसफर हो जाता है। तो गाइस अगर आप लोग के भी फोनपे के गिफ्ट कार्ड बैलेंस में पैसा पड़ा हुआ है या फंसा हुआ है तो आप लोग इस वाली ट्रिक को यूज करके इस पैसे को निकाल सकते हो। तो गाइस अगर आप लोग को ये ट्रिक एंड ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल के ऊपर पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो हम लोग मिलेंगे फिर किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अलविदा, जय हिंद, वंदे मातरम।